आज मैं बनाने जा रहे हूं तंदूरी पनीर बर्गर बहुत ही आसान तरीके से जब भी बच्चों को कुछ खाने का मन करें चट पटा तो आप इसको जट पट घर में बना सकते हैं तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले यह मैंने पैन ले लिया है पैन गरम हो चुका है अब इस पर मुझे थोड़ा सा तेल डाल देना है इसको अच्छी तरह से गरम कर लेना है यह हमने पनीर की टुकड़े को छोटा-छोटा काट लिया है क्यूब के आकार में 100 ग्राम पनीर हमने ले लिया था तो बस हम इसको हमें दोनों तरफ से हो गया है कि इसको निकाल लेका है कर्मकर लिया है आप सेम पैन मिन वह पछ ले लिया है इसको घरम कर लिया है अब इसमें इसमें थोड़ा सा बटर लगा दोंगी भूर ज्वेत कर दोग बाएं सकते हैं आप के शेक सेटे़ंgent करति किते हैं चक्ते हैं तो रोटी की तंदूरी पनीड गirk बना सकते हैं तो मैं आपको दोनों ही बना के दिखा देती हैं, तो रोटी में भी आप इसको आराम से बच्चों को टीफिन वगर में दे सकते हैं, तो इजे देखिए इसको मैंने सेख लिया है, बस गैस कॉफ कर देना है, ये हमारी तैयारी हो चुकी है, तो चबी अब बनाना सुरू करते हैं, पुरा पनीर के ऊपर कोट कर लेंगे अच्छे से, तो ये देखिए पनीर तो तयार हो गई है, इसको हम रखते हैं साइड में, और ये हमने जो बर्गर रखा, सेख के बर्गर ले ले लिया, इसके ऊपर से मैं लगाँगी एक चमच मयाउनीज, ये बर्गर बच्चों को बहुत ज्यादा पसंद आता है, और इसके ऊपर से थोड़ा सा टोमैटो केचप भी लगा लेना है, अगर आपके बच्चों को पसंद है तो लगाईए, नहीं तो फिर कोई बात नहीं, और इसके ऊपर से थोड़ा सा कटा हुआ अनिया, टोमैटो, सबजियां आपको जो पसंद है, उस हिसाब से लगा सकते हैं, अब बस इस पे जो हमने पनीर को रखा, ये तंदोरी पनीर इस पे जाएगा, अभी, उपर से लगा दीजिए, आप लेटेस के पते को थोड़ा सा, और उसके ऊपर से ये बर्गर लगा दीजिए, तो ये देखिए, बन गया हमारा तंदोरी पनीर बर्गर बहुत ही टेम्टिंग लग रहा है, तो तंदोरी पनीर बर्गर तो आपने देख लिया, लेकिन अगर आपके पास बर्गर नहीं है, और नहीं मिल पा रहा है, तो आप इसको रोटी में भी बहुत आसानी से बना सकते हैं, तो ये हमने ले लिया पै रोटी पहले से पकी हुई है थोड़ा सा बटर इसमें लगा लेना है तो बस गैस कॉफ कर देना है तो रोटी पे हम लगाएंगे एक चमच में उनीज अच्छे से फैला देना है थोड़ा सब के चप लगा देना है तो पर अनियन अब जो हमें पनीर को रखा रखा अब प्रस पूपर से लेटेस के पते को आप लगा देजिए अगर आपके पास है नहीं है तो फिर ऐसे ही इंजोए किजिए वह बहुत ही हमी लगेगा क्योंकि इसमें पनीर है और बस तो इसको क्या किजिए कि आप यहां से हाफ फोल्ड कर लिजिए और फिर इस तरफ से और दूसरी तरफ से अबस आप में लिए एक पॉइल पेपर पॉइल पेपर में इस तो रड़ कर दिए और यह लिए बन रही हमारे तंदूरी पनीर रोल यह बहुत है रोटी के साथ ही बहुत ही यमी लगता है तो आप दोनों तरीके से जो आपको पसंद आयो ठ्राइब कर सकते हैं तो यह लीजिए बन गया हमारा तंदूरी बर्गर और तंदूरी पनीर रेप भी आप देख सकते हैं खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी लगता है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करना जोटे आपको एक लीजिए रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई कर दो दो अगर आपको यह वीजिए रेसिए रेसिए रेसित वाइक से तब तक के लिए रेसित वाईब जरूरी लगता हैं